तो यह लड़ाई हुई थी इस सब जाती धर्म के लोगों ने पेशवाई के खिलाप लड़ी थी उसमें माराठा भी थे महार भी थे चामबार भी थे हर एक जात के उसमें लोग थे और यह मिलिन एक बोटे नाम के एक वेक्ति ने इस घटना को बुरी तरीके से मतलब गलत त शवाजी महाराज के खिलाब यह लड़ाई थी वास्तविकता इत्यास ऐसा नहीं है तो यह गलत इत्यास बता कर पूरे उस भिमा कोरे गाओ के आजुबाजु के जो गाव है उसमें उन्होंने तरुन को युवकों को भड़काने का काम किया था और यलगार परिशत में जो ज लगा दिया गया वास्तविक तहा इसमें कोई भी किसी भी प्रकार का भड़काव भाशन नहीं था उसमें जस्टिस बीजी कोल से पटिल भी थे वह हाई कोड के जैस थे अगर ऐसे लोग वहाँ पर थे तो ऐसा भड़काव भाशन होने का कुछ वहाँ पर संबन नहीं था यह महारास्टर में ऐसी बात चल रही है कि हम जब अधिवासी दलित के आधिकारों की बात करते तो हमें नक्षलवादी बोला जाता है जब हम महाराथा के आधिकारों की बात बोलते तो हमें जातिवादी बोला जाता है अगर हम मुसलिमों के आधिकारों के हक की बात करते तो हमें देश दुरही बोला जाता है यह जो नई पेश्वाई जो महारास्ट में जो पूरे देश में आ रही है उसके खिलाब हम आवाज उठा रहे तो यह जो आरेसेस वाले लिविचार धारा के लोग जो है जिसमें नरेंद्र मुदी जी के गुरू संबाजी भिडे उनका मतलब उनका नाम मनोर है लेकिन संबाजी नाम से महारास्ट में जाने जाते वह बोलते हूं मैं संबाजी भिडे हूं तो ओभि इसमें शामिलते उनके उपर भी वह तो पीमेल जो थी लो जो हमारी बहन थी उसकी डेथ यह वह आक्सिदेंट नहीं था मिर्डर है इसा हमारा कहिना है लेकिन यह महारास्टा में जो चल रहा है उसके खिलाप हम आवाज उठाने वाले और उठाते रहेंगे बिशाल जी देखा गया कि पूरे भारत वर्ष के अंदर इस समय जहां जार बीजेपी प्रदेश हैं उसमें एक ताना साही चला है तो कानून भारतिय सम्विधान को तो कहीं भी आखों के तले नहीं ला रहे हैं तो कैसा यह एक महावल पैदा कर दिया देखिए भारतिय और लåtटे करें मराठा हो तो मैं अगर माराठा समाज में जो बढ़ती होई जो बरोजगारी है वहाँ हैं जो हमें जातिवादी mattress कि उसके नक्षल वाजब शाषित राज्यों में चल रहा है यह इन्होंने एक महुल बनाया है पूरे देश में कि जो भी यह सरकार के खिलाप बोलेगा वो देश द्रूई है और जो सरकार की बाजू में मतलब जो नरेंदर मुदी का गुंगान गाएगा वो देश प्रेमी है वास्तवाजुक बना रहे जो वातावरन बना रहे वह बूरा है यह अंटी-कॉंस्टिटूशनल मुवेंट्स यह सब बीजेपी के तरफ से चल रही है यह बहुत गलत हो रहा है हमारे देश का समीदान खत्रे में है हमारे देश में मतलब धर्म के नाम पर जो राजनीती चल रही है अब मुझ लेने के लिए बाकी दलीत है जब हिमालय में किसी ब्रह्मन की वहाँ पर हत्या होती है तो हिंदु की हत्या होती है अगर महारस्ट्रमें अगर हमारे महारजात के कुई किसी लड़की की मोत होती है तो उसे दलीत की हत्या कहीं जाती है वहाद पर हिंदु के हत्या नहीं बोलते इनका जो हिंदु और जो दलीत का जो पैटरन है बीजेपी वालों का बहुत अलग है सिर्फ ओटों के लिए उन्होंने पैटर्म बनाया है यह अभी हमें पता चला है यह जो आरेसस के राजनीती है यह हमें समझ रही है और इसके खिलाब हम जब आवाज उटाते हैं मराटा होगा तो उसे जातिवादी बोला जाता है अगर उन दलित आदिवासी हो तो उसको नक रहे जो काम क्या चुपाने के लिए कभी के जैनलितों का सार लेते हैं मुस्लिमों का सार लेते लाप जया कि अटी रूम्यों का इस त्रीके से लेते हैं तो क्या रभा इब यह जब से आई है तब से हर फ्रेंट पर एग ओर्रॉन्मेंट फेल हुए जो पालिसी लाई थी वह पॉलिसी जो है गरीब दलीत आदिवासी किसान के खिलाब के सब पॉलिसी है तो समाज में अभी इस सरकार के खिलाब बहुत मतलब आवाज आ रही है यह कोई भी लेकिन यह तो गरीब लोगों के दिल के अंदर फुकार है कि हमें इसा नहीं लाएंगे लेकिन जो पुंज पुझीपती वगेरा कोई किसी की बजो बात करें हमें हमें डॉक्टर बाबासाइब अंबिड करने बोला था कि जब उन्होंने देश का संविधान दिया था तब उन्होंने हमें कहा था कि तुम्हें इस देश की सत्ताधरी जमात बननी है अभी हम समाज में जा रहे हैं और के फंडेमेंटल राइट्स के बारे में हम बता रहे हैं तो आने वाले समय में पुझी पतियों का जो भी राजकारन है जो भी पॉलिटिक्स है बहुत बड़ा चालेंज है हमें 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 हमारे देश का कॉंस्टिटूशन बचाना है 2019 में आगर यह रिपीट होती है तो यह पर फंडेमैंटल बेसिक रैट्स जो फंडेमेंटल बैसिक रैट्स जो खतम कर देंगे रिजर्वेशन का रिपीट करते हैं जब अगला जो चुनाव होगा नहीं जी मनुस्मृति इनका जो गॉन्स्क्राइब और आपने इस का constitution अगर पड़ा गोलवल करने जो बुक लिकी है वो अगर बुक आपने पड़ी bunch of thought तो उसके उपर उसमें उनका constitution है तो इनकी जो विचारधारा है ये गुलामगिरी की विचारधारा है ये कुछ लोगों का कुछ विशिष्ट लोगों का इनको राज यहापर देश में लाना है और इसके खिलाब पूरे देश में दलीत, आदिवासी, अलपसंक्यांक, मराठा, कुर्मी ऐसे जो जन जन जातीया है वो अब एक होने लगी है और इसके लिए ये एक ना हो इसके इसके लिए एक्रोसिटी जैसा मुद्दा लाते हैं बीच में इसके लिए वो दलीत हत्याकान का कोई इशू लाते है मुस्लिम हिंदू वैसस कोई दंगल बनाते है तो ये जो देश में चल रहा है अच्छा करतम जी इस तरीके से दो अपरेल को इसमें बड़ी घटना घटी है और पूरा भारत बंद हुआ और एक ताका परीशे दिया क्या इस तरीके के आप इस तरीके कोई गटना या सुप्रेम को ओड़ता है या भारतिय है जनता पार्टी करती हैं क्या फिल्द स्थी कोई मुहीं मोहीं आ सकती है अब देखिए भारतिय जनता पारटी का जो राजनीती जो है उनकी जो राजनीती का जो तरीका है वो डिवाइड एंड रूल है like Britishers के तरह को कभी दलीतों को कभी दलसल्मानों को अब बैकवर्ड का नमबर है नमबर कभी भी किसी का भी आ सकता है मैं माराटा हूं मेरा नमबर शायद देर से आएगा आज दलीत का न लांग रहा है और कराया कि हम सो तंत्र कैसे रहेंगे जी देखिए यूआओ को रोजगार चाहिए इन्होंने जो इलेक्शन में हमें जो वादे किये थे पंदरा लाग कारेक आकॉंड में देने वाले थे दो करोड नोकरिया देने वाले थे किसानों को कॉस्ट प्रोडक्शन फिप्टि पर्सेंट बेनिफिट देने वाले थे नफबा 10ड से तो ये हर जो इनने वादेने किये थे को एक वमिवाद इन्होंने पूरा नहीं किया है और जो मतलब काला धन वो व्यादे लाने लानीं तर नहीं लाया ल姜िए बाहर के देश-ट्य और यह सरकार ने एक सब जो पॉलिटिकल पार्टी को फॉरेंड फंडिंग जो आएगा उसके अभी इंक्वाइरी नहीं होगी जो पैसे बाहर लेके गए वाले लोग है वो पैसा बीजेपी वाले सरकार सब यहां पर इलेक्शन में लाने वाली है तो हम जो रोजगार की बारे में जब बात करेंगे दो करोड रोजगार देने वाले थे इजुकेशन फ्री देने वाले थे किसान अंगोदाम देने वाले थे या और जो व्याइदे उन्होंने किये थे तो वह वादे तो पूरी नहीं कर रही है तो यह दलीत और इस देश के संविधान को बचाओ, इस देश के इतियास को बचाओ, इस देश की संस्कृति को बचाओ, ये देश का संविधान बदलना चाहते, जो इक्वेलिटी है, जो इंटिग्रेशन है, ये भी तोड़ना चाहते, तो इसके खिलाब पूरे देश से आवाज आ रही ह और हर एक गाउ से, किसान अभी मतलब उसके राइट्स के लिए, उसके हक के लिए, न्याय के लिए वो भी रास्ते पर आ रहा है, युवा भी आ रहा है, हर एक तपके से आवाज आ रही है, उसको दबा नहीं सकते, जितना आप दबाओगे, उतनी है जोर से बाहर आएगी, क् कि हमारे देश का इतियास, एक क्रांती का इतियास है, तो इस क्रांती को कोई रोक नहीं सकता, एक ना एक दिन देश में क्रांती जरूर आएगी, इसका मुझे पूरा विश्वास है.